दोस्तों अभी कुछी दिनों पहले मेरा एक दोस्त मेरे पास आया और मुझसे कहा कि अर्मेरे लैपटॉप के अंदर SSD अपग्रेड कर दे लेकिन ध्यान रखना कि मेरी Windows और 2-3 Software जो है वो licensed है और मेरा license कहीं पर भी lost नहीं होना चाहिए मैंने कहा don't figure हो जाएगा और मैंने कुछी वक्त के अंदर उसका काम उसको करके दे दिया वो चौंक गया उसने पुछ से पूछा कैसे मैंने कहा ऐसे तो दोस्तों जो benefit मेरे friend को मिला है मैं चाहता हूँ वो आप लोगों को भी मिले तो इसलिए मैं आपके साथ ये information share कर रहा मैंने यूस किया था Tenorshare का 4D DIG Partition Manager ये एक ऐसा tool है जिसकी मदद से आप बहुत सारे काम कर सकते हैं लाइक इसके disk cloning option को चूज करके आप अपनी entire disk का clone तियार कर सकते हैं या फिर particular कैसी partition का backup तियार कर सकते हैं इसके migrate OS option को चूज करके आप अपनी windows को किसी नई hard drive में या फि कि कोई सी भी हो 7 हो 10 हो 11 हो आप easily clone तयार कर सकते हैं या फिर इसके convert disk option को चूज करके आप अपनी entire hard drive को GPT में हो तो MBR में कर सकते हैं और MBR है तो GPT में कर सकते हैं और सबसे खास बात ये काम without data loss होगा partition management option को चूज करके आप अपनी storage device के partition को manage कर सकते हैं लाइक आपको shrink करना हो partition extend करना हो हूं crunch करना honestly more करना हो बहुत सारे काम कर सकते हैं और इसके अदर है partition recovery option भी दिया गया है जिससे आप अपने T pronoun को इसको recover कर सकते हैं या फिर अगर आपने partition का backup ले रखा है तो इसको restore कर सकते हैं अगर आपका partition corrupt हो गया है तो उसको repair कर सकते हैं और अगर आपकी वाला भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो केसिंग वाला भी यूज़ कर सकते हैं सिंपल है अपनी 2.5 इंच की सेटा एसेज़ी को एंट्लोजर के अंदर लगाईए और अपने सिस्टम के यूज़ी पोर्ट से इसे करेंट कर दीजिए और अगर आप NVMe SSD का यूज़ करने वाला है तो मार्केट में इस तरह के एंट्लोजर एविलेबल है आप अपनी SSD को एंट्लोजर के अंदर फिट कीजिए और USB पोर्ट के उपर करनेट कर दीजिए आज हम माइगरेट करने वाले हैं हमारी Windows 10 मशीन को और ये इसका जो लाइसेंस स्टेटस है वो में आभी आपको चेक करा देता हूँ Windows 10 का प्रोफेशनल एडिशन है and Windows is activated with a digital license ठीक है अब हम इसको माइगरेट करेंगे SSD के अंदर और हमने यहाँ पर हमारी 240 GB के SSD को USB के थुरू connect कर दिया है हमारे सिस्टम से तो एक बार हम इसका detection चेक कर लेता है इस PC के उपर रैक्लिक करेंगे हम manage के अंदर आएंगे यहाँ पर disk management option को choose करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी 240 GB के SSD initialize हो चुके ठीक है तो GPT MBR जो भी आप चाहें अभी यहाँ पर choose कर सकते हैं कोई फरक नहीं परता फिलाल cancel भी कर सकते हैं क्योंकि जो हम tool का इस्तेमाल करने वाले हैं उससे यह वैसे भी format हो जाएगी ठीक है आपको करना क्या है description के अंदर जाना है वहाँ पर आपको एक link पे लेगा link को करना है copy copy करने के बाद browser के उपर आपको कर देना है इसे paste एंटर टैनो शेर की partition manager वाली website open हो जाएगी आप यहाँ पर देख सकते है all in one disk partition manager simple है आपको यहाँ से इस tool को download कर लेना है इसका online installer download हो जाता है तो हमें क्या करना है अभी जाना होगा हमारे downloads के अंदर right click करना है run as administrator करके इसे open करना है और simple install वाले बटन पर क्लिक करके इस tool को अपने system के अंदर install कर लेना है एंड इसके बाद start इसके बाद टैनो शेर का graphical user interface हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाता है और इसके जो सारे options है यह मैं आपको पहले बता ही चुका हूँ तो इस बार हमें choose करना है migrate OS option ठीक है इस पर आपको आना है और simple start वाले बटन के उपर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आपको दिखा रहा है source disk और target disk तो source disk हमारी वो है 123GB की जिसके अंदर अभी हमारा operating system install है target disk हमारी वो रहेगी जिसके अंदर हमको हमारा जो operating system है वो clone करना है तो हम यहाँ पर दोनों को select कर लिया है simple start वाले बटन के उपर क्लिक करना है यह एक warning देता है कि बिया जो भी आपका target disk के अंदर होगा data वो delete हो जाएगा format हो जाएग अब यह आपको summary दिखाता है source disk देखिए कुछ इस तरह की है जो 123GB की है तो इसमें हमारे जो c drive है दोस्तों यह total 128GB का है लेकिन हमारे जो target disk है वो 205GB की है तो इसमें यहाँ पर आप c drive देखेंगे तो लगबग 240GB की आ रही है तो इसने जो space है हमारा वो automatic manage कर लिया है ठीक ह तो इसके बाद simple है आपको start वाले button के उपर click कर देना है इसके बाद आपकी source disk की जितनी भी operating system की files है drivers files है software files है यह सारी आपकी SSD के अंदर clone हो जाएगी और इसके अंदर total लगबग 8-10 minute का time लग सकता है depend करता है कि आपने SSD कौन सी choose की है और आपने कौन से USB port के उपर इसे plug कि किया है तो यह काम थोड़ा fast हो जाएगा migration task complete होने के बाद यहां पर message आता है migrate system successfully simple है इसके बाद आपको finish वाले button के उपर click कर देना है चीक है तो इस wizard को हम कर देते हैं फिलाल close disk PC के उपर हम click करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं एक हमारे 123GB का पुराना वाला drive है और यह ह क्या करेंगे हमारी पुराने वाली डिस्क को तो रिमूफ कर देते हैं और नई वाली डिस्क से हमें system को बूट करके check करना होगा और हमने हमारी पुराने वाली storage device हटा दी है और इस समय जो बूटिंग चल रही है दोस्तों यह नए वाली SSD के थ्रू चल रही है आप इसके ब प्राद आते update and security में, activation में और हमारी Windows का license भी हमें वापस मिल गया है without data loss यह पूरा operation हो चुका है without digital license भी हो चुका है वाव इट्स अमेजिंग और हमारे system के दा जितने software install थे वो भी हमें desktop के ओपर वापस मिल चुके है तो 100% operation successful दोस्तों अभी Christmas का time है New Year celebration का time है तो इसी यह Tenno Share की तरफ से आपको मिलता है बहुत सारे bumper offers तो description के अंदर जाना है वहाँ पर आपको Christmas giveaway का एक link मिलेगा करना है आपको copy browser के अंदर कर देना है उसे paste अब यहाँ पर देख सकते हैं Christmas sale चल रही है Tenno Share के mostly सारे products के ऊपर काफी सारे bumper offer आपको मिलते है और यहाँ पर आपको कई सारे coupon भी मिलते हैं आप देख सकते हैं आप direct money भी जीच सकते हैं यहाँ पर आपको 30% तक के coupon code available हो जाते हैं और आपको मिलते हैं यहाँ पर Amazon के 200$ के gift voucher भी आपको मिल सकते हैं और particular अगर आप यह 4D partition manager का buy करना चाहते हैं तो 9.9$ के अंदर आप इसको buy कर सकते हैं एक मत का subscription आपको मिल जाता है तो इसी तरह से काफी सारे offer यहाँ पर मिल जाते हैं आपको जिनका फायदा आप उठा सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर काफी सारे product है like file repair है data recovery है duplicate file finder है और इनकी price जो है वो काफी कम हो गई है Christmas offer की वज़े से तो जो भी आपको requirement है वो आप यहाँ से buy कर सकते हैं काफी कम price के अंदर दोस्तों ऐसा यूनिवर्सल टूल और वह इस प्राइस में वाव इट्स अमेजिंग और इसी तरह की वीडियो को देखते रहने के लिए don't forget to subscribe टेक्नो बाजी फिर मिलागात होगी एगली वीडियो में गुट बाई जैहन वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe शरूर कर लेना बाई बाई